नमस्कार मैं हूँ पूजा गुपता और मैं हूँ आपकी मेकप एक्सपर्ट आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ जिस लोग के बारे में वो एक संगीप पार्टी का लोग है आज हमारे साथ हैं त्रिवेनी जो यहां पर आई हैं को केशन संगीप के लिए तयार होनी के ल करने वाले हैं जो इस इनकी इस ऑट फिट के साथ बहुत ही अच्छा लगेगा कॉम्पलिमेंट करेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं लोग तो आज जो हम लोग करने वाले हैं उसके लिए जो पालेट मैंने यह लिया है जिसमें बहुत सारे कालर्स हैं गोल्ड के और क्योंकि हम बेस अरड़ी तियार कर चुके हैं त्रिवेनी का तो हम थोड़ा सा सिक्यूर रखेंगे बेस को और क्योंकि त्रिवेनी ने जो आउटफिट पैना है वो बहुत कालरफुल है और तो हम आईस को बहुत बहुत दा ड्रमाटिक लुक नहीं देंगे जिससे की वो ओवर तॉप ना लगे हम जो पूरी लुक है उसको थोड़ा सटल करते हुए क्योंकि अलरी जो कलर स्रिवेनी ने पैने हुए है रेड है और इंज है पिंक है बहुत सारी कलर्स है तो इसलिए हम जो पूरी पॉर्टल छेड है और हमें इतना जो सटल कलर दे रहे हैं यहां मैं एक टिप अपने विवेवर्स को बताना चाहूंगी कि जब भी आप बहुत कलर फुल आउटफिट पहनते हैं तो हमेशा अपने मेकप को थोड़ा सटल रखिए जिससे की आप एक बैलेंस मेंटेन कर सकें अपने पुरी के लिए तो यहां हमने त्रिवेनी को बहुत एक एक बेसिक गोल्ड एंटीक गोल्ड कालर दिया है और हम आइस को बहुत आदा ड्रमाटिक बिल्कुल नहीं करने वाले हैं हम आइस को बहुती नाच्रल रखने वाले हैं और हम लिप्स पर फोकस करेंगे क्योंकि त्र वेरिणी इस वेरिग्वाष बेरी बीटिफुल पिंक लेहंगा एंद ओरेड ब्लाव्स तो हम जो त्रिवेनी के लिप्स पर कालर देंगे लेप्स का एक जो राइट कालर देंगे इसलिए हम आइस के साथ बहुत जादा एक् करलर लगाएंगी जो हमने अपर लेट पर लगाया है ब्रश में थोड़ा सा करलर लेते हुए एक्स्टर प्रोडाक्ट डास्ट कीचे लुक रप और यहां पर मैं त्रिवीनी की आइस को एक खोल लोग देने वाली हो फिर से जो हमने शैडो लगाई है उसको हम एक बहुत ही स्मॉल प्रोडाक्ट लेंगे हम जो जैल आलेंडर लेंगे बहुत ही थोड़ा प्रोडाक्ट लेंगे अपने ब्रश में क्योंकि हम उसको स्मज कर करते हुए लगाएंगे तो यहां पर मैंने जो प्रोडाक्ट लिया है इसको भी मैंने यहां पर थोड़ा सा वाम किया है और थोड़ा सा अपने ब्रश से कम किया है क्लोज यो राइज कि अचो दूए हाएंगे ने जाख वीजय कर दोड़ाएंगे तो यहां एटे प्रोड़ा स्कॉर्ड़ा कि उनली से कर संदीपश लिया प्ending लिसानीOFF तुझे ऐसा कि आपने देखा ने बहुत जल्दी से एक थोड़ा सा एक स्मोक्ड आउट अफेक्ट देते हुए लाइनर को कम्प्रीट कर दिया है और वही हम नीचे वाटर लाइन में भी देंगे थोड़ा सा प्रोटक्ट और लेंगे और जो भी नीचे एक्स्ट्रा फॉल आउट हुआ है उसको हम डास्ट अफ कर देंगे थोड़ा से दर देखे तरवे नी और यह आई लोग कम्प्लीट करने के लिए हम मस्कारा लगाएंगे लोगाएंगे आपर देखिए और यह हमने जो त्रिवेनी का आई लूक है यहां पर कम्प्लीट किया है थोड़ा सहिना कॉनर्स को हम ब्राइट करेंगे एक गोल्ड के साथ में एक गोल्ड के साथ में जो मैं यहां पर देने वाली हूं इस हाइलाइटर के साथ में यह कोल्ड हाइलाइटर है यह मैं अपने रॉंड प्रश में लूंगी और में त्रिवेनी के इनर कॉर्णर स्पेस को लगाऊंगी तो ब्राइटन अप दाइज और किसी भी हम फ्लफी ब्रश के हेल्प से यह जो हमने गोल्ड दिया है इसको हम थोड़ासा मर्च कर देंगे तो यहां हमने अचीव किया है यह बहुती सुंदर एक साटल गोल्ड लुक और अब बारे आती है त्रिवेनी के लिप्स की तो क्यूंकि एक बहुती ब्राइट पिंक पैना है त्रिवेनी ने उसको ध्यान में रखते हुए हम त्रिवेनी को बहुती ब्राइट लिप कलर देने वाले हैं जो एक्जाक्ट त्रिवेनी के लहंगे के साथ मैच करता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि त्रिवेनी के जो लिप्स है वो एक्जाक्टी त्रिवेनी के लेंगे के कलर के साथ मैच करते हैं और हमने आइस को इससे बहुती साथल लोग दिया है क्यूंकि हम जो फोकस था हमारा वो लिप्स के ओपर था कि बहुत सारे कलर्स पहने हैं तो मेकप को हम उसी तरीके से बालेंस एक एक एक्वेशन दे रहे हैं जो लोग के साथ अच्छी लगए कॉम्पलिमेंट करें तो अब मेकप तो कंप्लीट हो चुका है त्रिवेनी का आप बारे अदे हैं है डुकी तो हम मिलते हैं त्रिवेनी के है डुके बाद तो यह कंप्लीट लुक है त्रिवेनी के और ऐसी ही लुक्स लेके मैं फिर रहा हूंगी आपके साथ तो देखते रहिए केर वर्ल्ट अबस्क्राइब कर दो अबस्क्राइब कर दो